Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं स्वीटी और आप देख रहे हो SparklingSouls. आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि Hoʻoponopono Meditation आप कितनी देर तक करें, किस समय करें और कब आपको पता चल जाए कि आपका मेडिटेशन डन हो गया है, अब बस आप अपने आगे कामों में लग सकते हैं। तो ऐसी सारी कुछ बातों को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। दरअसल ये जो एक्सपीरियंस होता है ना, हर किसी का खास और अपना एक्सपीरियंस होता है। मैं आपको कुछ बातें, कुछ कॉमन बातें अपने एक्सपीरियंस के साथ शेयर करूंगी। Hoʻoponopono Meditation करने का सबसे बेस्ट टाइम कहा जाए तो ब्रह्म मुहूर्त का टाइम होता है और शाम का समय भी होता है और रात को सोने के पहले का टाइम भी बहुत अच्छा होता है। इसके बीच में अगर आपके पास कभी भी टाइम है और आपको करने का मन कर रहा है, इस मेडिटेशन को, इस प्रैक्टिस को, इस प्रेयर को कहने का मन कर रहा है, तो आप ज़रूर इसकी प्रैक्टिस कीजिए और अपने आप को बिल्कुल भी ये कह के मत रोकिए, मत रोकने की कोशिश कीजिए कि नहीं अब मैं सुबह ही करूँगा, शाम को ही करूँगा या रात को करूँगा। अगर दिल के अंदर से आवाज़ आ रही है, आपका मन कह रहा है, तो आपको वो चीज़ तुरंत करनी चाहिए। अब बात रही कि ये मेडिटेशन को हम कितनी देर तक करते रहें। देखिए, ये मेडिटेशन को आप टाइम के हिसाब से मत जोड़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि टाइम के हिसाब से जब भी हम किसी चीज़ को जोड़ते हैं ना, तो दिमाग में एक टाइम वाली चीज़ चलते रहती है और यहाँ हमें टाइम, किस समय, कहाँ, कौन सी चीज़ें, ये सारी चीज़ों को भूल के हमें बस उस चीज़ पे फोकस करना है, ये प्रेयर पे फोकस करना है, अपनी वाइब्रेशन को उस जगह लगाए रखना है, अपनी एनर्जी बस जहाँ उस प्रेयर में दे रहे हैं उस जगह फिक्स करके फोकस करके रखनी है। तो आप टाइम से ज़्यादा ये देखने की कोशिश कीजिए कि आप कितना दिल लगा के उस प्रैक्टिस को कर रहे हैं, कितना खुश होके आप उस प्रैक्टिस को कर रहे हैं। आपके दिमाग में कोई थॉट तो नहीं आ रहा है, आपने कुछ देर उस प्रैक्टिस को किया, कुछ देर उस मेडिटेशन को किया और आपको अच्छा फील होने लग गया। आपको ऐसा फील होने लग गया कि आप बाहर की दुनिया से पूरी तरह कट होके कुछ देर अपने अकेले में समय बिता रहे हैं, अपने साथ समय बिता रहे हैं, अपने अंदर समय बिता रहे हैं। जब आपने ऐसा किया ना तो टाइम कोई मैटर नहीं करता है। एक और इम्पॉर्टेंट सवाल कि ये प्रेयर हम बोले किसको? मतलब मान लीजिए ना आपको अपने रिलेशनशिप को ठीक करना है और आप चाह रहे हो कि ये प्रेयर मैं अपने फ्रेंड को या बॉयफ्रेंड को या अपने हस्बैंड को कहूँ। आप ऐसा कर सकते हैं, पर सबसे बेस्ट इस प्रेयर को करने का तरीका है कि आप इस प्रेयर को डिवाइन पावर के ऊपर सौंपिए, यूनिवर्स को बोलिए ये प्रेयर। ऐसा करने से क्या होगा पता है, आपकी लाइफ में अगर कोई भी एरिया आपकी लाइफ का डिस्टर्ब है ना, तो वो सारे एरिया ठीक होने लग जाएंगे। ये प्रेयर इतनी ज़्यादा पावरफुल है ना कि ये आपके सिर्फ रिलेशनशिप को ठीक नहीं करती है, आपकी मनी, आपकी हेल्थ, आपके रिलेशनशिप, आपकी बॉडी, आपकी बॉडी में कोई पेन है, इमोशनल, मेंटल, कोई भी किसी भी तरह की एक एनर्जी ब्लॉकेज है, आपके पास पैसा नहीं आ रहा है, आपकी हेल्थ से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है, स्किन में प्रॉब्लम है, रिलेशनशिप इशू है, मनी का प्रॉब्लम है, सब कुछ ये दूर करता है। तो जब आप इस एक ही प्रैक्टिस को, इस एक ही मेडिटेशन को आप करते हो और दिल लगा के खुश होके करते हो ना, तो ये आपकी सारी चीज़ों को ठीक करता है। अगर आप चाहते हो जिस भी पर्सन को बोलना, हाँ आप उसे भी ये बोल सकते हो। इससे क्या होगा, आप दोनों का रिलेशनशिप बहुत अमेजिंग होता जाएगा और जो भी नेगेटिविटी, टेंशन, प्रॉब्लम, जो भी ऐसी चीज़ें हैं ना जो आपको और उनको मिलने से रोक रही हैं, वो सारी चीज़ें भी ठीक होती हैं। अगर आप चाहो तो आप ये चीज़ यूनिवर्स को भी कह सकते हो, तब भी ये चीज़ वैसे ही वर्क करती है। और इसमें आपको बिल्कुल भी ये सोचने की ज़रूरत नहीं है कि अब मैं परेशान हो रही हूँ, अब क्या करूँ, यही एक एरिया लाइफ का ठीक होगा इस प्रेयर से, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ये हमारी लाइफ के सारे एरिया पे जाती है, सारे एरियाज पे वर्क करती है, क्योंकि ये चीज़ आपके अंदर से जा रही है, आपकी पॉजिटिव एनर्जी। आप जब पॉजिटिव होते हो तो आप जो भी काम करते हो सब चीज़ में आप अपनी पॉजिटिव एनर्जी देते हो ना, सेम वैसे ही ये मेडिटेशन वर्क करती है। अब सबसे इम्पॉर्टेंट सवाल, हम कब समझने लग जाएं कि इस पावरफुल मेडिटेशन को हमने अमेजिंगली डन किया? मतलब ऐसी कुछ बातें जो आपको आपकी बॉडी में आपके अंदर फील होंगी, आपको अनुभव होंगी, वो कुछ बातें। सबसे पहले जब आप ध्यान लगाते हो ना तो आपको थर्ड आई पे कुछ रोशनी सा फील होता है, और जब ऐसी रोशनी सी फील होती है तो समझ जाना कि आपने ध्यान बहुत अच्छी तरह किया है। उसके बाद एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको फील होती है कि जब आप ध्यान में लगे रहते हो, गहरे ध्यान में लगते हो ना, तो आपको ऐसा फील होता है ना कि आपकी बॉडी में कुछ झटके से लग रहा है, कुछ आपकी बॉडी में एक वाइब्रेशन सी आपको फील हो रही है। तब समझ जाइए कि आपने इस प्रैक्टिस को बहुत हाई वाइब में रह के किया है। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, इस प्रैक्टिस को करते करते आपको रोना आता है। जब रोना आए तो समझ जाना कि आपके अंदर जो भी पेन और जो भी टेंशन, जो भी ऐसी चीज़ें थी ना आप होल्ड करके अपने अंदर रखे हुए थे, वो सारी चीज़ें बाहर रिलीज़ होके आपकी बॉडी से आपके अंदर से जा रही हैं। और कुछ बातें होती हैं जो आप एक्सपीरियंस करोगे अगर आप इन चीज़ों को कंटिन्यू रखोगे। ये सारी बातें कुछ लोगों को बहुत जल्दी फील होने लग जाती हैं, उनकी बॉडी में एक वाइब्रेशन सी फील होती है, एक सेंसेशन सी फील होती है, उनको लगेगा कि उनकी बॉडी चिपक गई है ज़मीन में या जिस भी आसन पे बैठ के। ये कुछ सारी बातें होती हैं। अगर इनमें से कुछ सारी बातें हो रही हैं तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको लगेगा कि आपका सिर घूम रहा है, आप घूम रहे हो, तो इसमें ऐसी कोई बात नहीं है। जब ध्यान गहरा लगता है तो समझ जाना कि आपने ध्यान को सही तरह से अनुभव किया, आप वहाँ तक गए हो, उस दरवाजे तक गए हो। बस अब अगर आप ऐसे ही करते रहोगे तो आपको ये सारी चीज़ें कैसे हो रही हैं, क्यों हो रही है और आपकी लाइफ में क्या चेंजेस ला रही है ना, आपको समझ में आने लग जाएगा। सो गाइज, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में। तब तक आप अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए। Bye bye.